अब हमें अबिकस का इंट्रोडूक्षन इस्टूडेंट को बोर्ड पर भी ड्रोग करके समझाना है तो हमारे टीचर अबिकस की उपर भी बच्चों को समझाना है आपको दोलोप्रकार से एक्स्बैन करना है जैसे कि मैंने बोर्ड़ पर ड्रोग किया है अबिकस ऐसे आपको भी अविकस को ड्रो करना है चलो हम लोग समझते हैं इस ड्रोइंग को सबसे उपार ये हमें नजर आ रहा है That is frame of अविकस यनि टीचर अविकस में जब हम लोग explain करेंगे या हम लोग student अविकस पर explain करें सबसे पहले हमें explain करना है frame इसके लावा आपको ये middle बार नजर आ रही है आपको इसे कहते हैं beam middle बार इस middle बार को बोलेंगे beam clear और इस beam के नीचे ये जो भी नजर आ रहा है इन्हें कहते हैं width ये सब क्या है ये break है ये सारी के सारी क्या है weeds ये सबी क्या है weeds और इस beam के नीचे इस beam के नीचे जितनी भी weeds हैं इन्हें कहेंगे lower weeds that is lower weeds और beam के उपर जो weeds हैं इसे कहेंगे upper weeds that is upper weeds these are lower weeds beam के नीचे that is lower weeds that is upper weeds clear और इन्हें कहेंगे rods इन्हें कहेंगे rods ये सारी क्या हैं rods clear तो upper weeds lower weeds frame beam इसके अलावा हम देखेंगे कि abecus में beam के उपर कुछ dot बने हुए होते हैं तो जो middle point होता है middle dot होता है उसे कहेंगे unit point that dot this dot is called unit point और unit point के उपर जो rod होती है that is once rod ये unit point के उपर जो rod है that is once rod और once rod के पास tens rod once rod के पास tens rod hundred rods and thousand once ten hundred and thousand once ten hundred and thousand clear ये हमारा एक ड्रो करके आप लोगों को बच्चों को समझाना है और आपको ड्रो करना है साथ में बच्चों को भी अपनी activity book में इसको आप ड्रो करवाएं इससे बच्चों को practice होगा और इनके bits के इनके जो elements हैं अबेकस के वो भी लाल होगा अब हम लोग देखते हैं teacher अबेकस के उपर इसी चीज़ को हमें again explain करना है अबेकस के वोगएं